C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। Kaksha-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय चौदह, Prayogik Jyamiti, पृष्ठ दो सौ पिचानवे। चौदह दशमलव एक, भूमिका। हम अनेक प्रकार के आकार यानी शेप्स देखते हैं जिनसे हम परिचित हैं। हम बहुत से चित्र बनाते हैं। इन चित्रों में विभिन्न आकार निहित होते हैं। हम इन आकारों में से कुछ के बारे में पिछले अध्यायों में पढ़ भी चुके हैं। आप इन आकारों की एक सूची बना लें कि ये किस प्रकार प्रकट होते हैं। इस अध्याय में हम इन आकारों को बनाना सीखेंगे। इनको बनाने के लिए हमें यंत्रों के बारे में जानने की आवश्यकता है। आइए उन्हें देखें तथा उनके नाम और प्रयोग के बारे में जानकारी प्राप्त करें। यहाँ एक सारणी दी गई है। क्रम संख्या एक, नाम रूलर अथवा सीधा किनारा, उसकी आकृति, विवरण। सैद्धांतिक रूप में एक रूलर में कोई चिन्ह नहीं होते हैं, परंतु आपके ज्यामिति बॉक्स की रूलर में एक किनारे के अनुदिश सेंटीमीटर में चिन्ह होते हैं और कभी-कभी दूसरे किनारे पर इंचों में चिन्ह होते हैं। प्रयोग रेखाखंडों को खींचना और उनकी लंबाइयां मापना। पृष्ठ दो सौ छियानवे। दो, प्रकार, आकृति, विवरण। इसके दो सिरे होते हैं। एक सिरा नुकीला होता है और दूसरे सिरे पर पेंसिल रखने का स्थान होता है। प्रयोग बराबर लंबाइयां अंकित करने के लिए, परंतु उन्हें मापने के लिए नहीं, Chap और वृत्त खींचने के लिए। तीन, डिवाइडर, आकृति, विवरण। इसके दो नुकीले सिरे होते हैं। प्रयोग लंबाइयों की तुलना करने के लिए। चार, सेट स्क्वायर, आकृति, विवरण। दो त्रिभुजाकार यंत्र हैं। एक में शीर्षों पर कोण 45 डिग्री, 45 डिग्री, 90 डिग्री हैं और दूसरे में यह कोण 30 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री होते हैं। विवरण लंब रेखाओं और समांतर रेखाओं को खींचना। पांच, Chanda यानी कोण मापक, आकृति, विवरण। एक अर्धवृत्ताकार यंत्र जिस पर 180 डिग्री भाग चिन्हित होते हैं। यह मापन दाईं ओर से शून्य डिग्री से प्रारंभ होकर बाईं ओर 180 डिग्री पर समाप्त होता है और ऐसा ही बाईं ओर से शून्य डिग्री प्रारंभ होकर दाईं ओर 180 डिग्री पर समाप्त होता है। विवरण कोणों को खींचना और मापना।
पृष्ठ दो सौ सत्तानवे। हम रूलर और परकार की रचनाओं पर विचार करने जा रहे हैं। इनमें रूलर का केवल रेखाएँ खींचने और परकार यानी कंपास का केवल Chap खींचने में प्रयोग किया जाएगा। इन रचनाओं को बनाते समय पूर्ण सावधानी बरतिए। यहाँ आपकी सहायता के लिए कुछ सुझाव दिए जा रहे हैं। ए, पतली रेखाएँ खींचिए और हल्के बिंदु अंकित कीजिए। बी, अपने यंत्रों को नुकीले सिरे और पतले किनारे वाला बनाकर रखिए। सी, अपने बक्स में दो पेंसिल रखिए, एक परकार में रखने के लिए और दूसरी रेखा या वक्र खींचने और बिंदुओं को अंकित करने के लिए। चौदह दशमलव दो, वृत्त। सामने दर्शाए गए पहिए को देखिए। इसकी परिसीमा यानी बाउंड्री पर स्थित प्रत्येक बिंदु इसके केंद्र से बराबर दूरी पर हैं। क्या आप ऐसी कुछ और वस्तुएँ बता सकते हैं और उन्हें खींच सकते हैं? ऐसी पाँच वस्तुओं के बारे में सोचिए जो इसी आकार की हों। चौदह दशमलव दो दशमलव एक। एक वृत्त खींचना जब उसकी त्रिज्या ज्ञात हो। मान लीजिए हम तीन सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचना चाहते हैं। हमें अपने प्रकार का प्रयोग करने की आवश्यकता है। यह निम्न चरणों में किया जा सकता है। चरण एक, परकार को वांछित त्रिज्या तीन सेंटीमीटर के लिए खोलिए। चरण दो, एक नुकीली पेंसिल से वह बिंदु अंकित कीजिए जिसे हम वृत्त का केंद्र बनाना चाहते हैं। इसे बिंदु ओ से नामांकित कीजिए। चरण तीन, परकार के नुकीले सिरे को ओ पर रखिए। चरण चार, वृत्त खींचने के लिए परकार को धीरे-धीरे घुमाइए। ध्यान रखिए कि चक्कर एक ही बार में पूरा हो जाए। ये चरण साथ दी गई आकृतियों में दर्शाए गए हैं। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। क्या आप केंद्र ओ लेकर एक बिंदु, मान लीजिए P से होकर वृत्त खींच सकते हैं? प्रश्नावली चौदह दशमलव एक। एक, तीन दशमलव दो सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। पृष्ठ दो सौ अट्ठानवे। दो, एक ही केंद्र ओ लेकर चार सेंटीमीटर और ढाई सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त खींचिए। तीन, एक वृत्त और उसके कोई दो व्यास खींचिए। यदि आप इन व्यासों के सिरों को जोड़ दें तो कौन सी आकृति प्राप्त होती है? यदि व्यास परस्पर लंब हों तो कौन सी आकृति प्राप्त होगी? आप अपने उत्तर की जाँच किस प्रकार करेंगे?
चार, एक वृत्त खींचिए और बिंदु ए, बी और सी इस प्रकार अंकित कीजिए कि ए ए वृत्त पर स्थित हो, बी बी वृत्त के अभ्यंतर में स्थित हो, सी सी वृत्त के बहिर्भाग में स्थित हो। पाँच, मान लीजिए ए और बी समान त्रिज्याओं वाले दो वृत्तों के केंद्र हैं। इन्हें इस प्रकार खींचिए ताकि एक वृत्त दूसरे के केंद्र से होकर जाए। इन्हें सी और डी पर प्रतिच्छेद करने दीजिए। जांच कीजिए कि Rekhakhand ए बी और सी डी परस्पर समकोण पर हैं। चौदह दशमलव तीन एक Rekhakhand. याद कीजिए कि एक Rekhakhand के दो अंत बिंदु होते हैं। इसी कारण हम इसकी लंबाई रूलर से माप सकते हैं। यदि हमें किसी Rekhakhand की लंबाई ज्ञात हो तो इसे एक आकृति द्वारा निरूपित करना संभव हो जाता है। आइए देखें कि हम ऐसा कैसे करते हैं। चौदह दशमलव तीन दशमलव एक एक दी हुई लंबाई के Rekhakhand की रचना करना। मान लीजिए हम चार दशमलव सात सेंटीमीटर लंबाई के एक Rekhakhand की रचना करना चाहते हैं। हम रूलर का प्रयोग करके चार दशमलव सात सेंटीमीटर की दूरी पर दो बिंदु ए और बी अंकित करते हैं। ए और बी को मिलाने पर हमें Rekhakhand ए बी प्राप्त होता है। बिंदु ए और बी को अंकित करते समय हमें रूलर पर सीधे नीचे की ओर देखना चाहिए, अन्यथा हमें सही उत्तर प्राप्त नहीं होगा। रूलर और परकार का प्रयोग। एक अच्छी विधि यह होगी कि दी हुई लंबाई के एक Rekhakhand की रचना करने के लिए परकार का प्रयोग किया जाए। चरण एक एक रेखा एल खींचिए और उस पर एक बिंदु ए अंकित कीजिए। चरण दो, परकार के नुकीले सिरे को रूलर के शून्य पर रखिए। इसे इस प्रकार खोलिए कि पेंसिल वाला सिरा चार दशमलव सात सेंटीमीटर चिन्ह पर आ जाए। ये चरण आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ दो सौ निन्यानवे। चरण तीन, यह सावधानी लेते हुए कि परकार के फैलाव में कोई परिवर्तन न हो, उसके नुकीले सिरे को बिंदु ए पर रखें और एल को बी पर काटता हुआ एक Chap लगा दीजिए। चरण चार, Rekhakhand ए बी वांछित लंबाई चार दशमलव सात सेंटीमीटर का एक Rekhakhand है।
साथ दी गई आकृतियों में ये दर्शाया गया है। प्रश्नावली चौदह दशमलव दो। एक, रूलर का प्रयोग करके सात दशमलव तीन सेंटीमीटर लंबाई का एक Rekhakhand खींचिए। दो, रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए पाँच दशमलव छह सेंटीमीटर लंबाई का एक Rekhakhand खींचिए। तीन, सात दशमलव आठ सेंटीमीटर लंबाई का Rekhakhand ए बी खींचिए। इसमें से Rekhakhand ए सी काटिए, जिसकी लंबाई चार दशमलव सात सेंटीमीटर हो। Rekhakhand बी सी को मापिए। चार, तीन दशमलव नौ सेंटीमीटर लंबाई का एक Rekhakhand ए बी दिया है। एक Rekhakhand पी क्यू खींचिए जो Rekhakhand ए बी का दो गुना हो। मापन से अपनी रचना की जाँच कीजिए। संकेत, Rekhakhand पी एक्स खींचिए ताकि पी एक्स लंबाई Rekhakhand ए बी की लंबाई के बराबर हो। फिर Rekhakhand एक्स क्यू काटिए ताकि एक्स क्यू की लंबाई भी ए बी की लंबाई के बराबर हो। इस प्रकार Rekhakhand पी एक्स और एक्स क्यू की लंबाइयाँ मिलकर Rekhakhand ए बी की लंबाई का दो गुना हो जाएँगी। पाँच, सात दशमलव तीन सेंटीमीटर लंबाई का Rekhakhand ए बी और तीन दशमलव चार सेंटीमीटर लंबाई का Rekhakhand सी डी दिया है। एक Rekhakhand एक्स वाई खींचिए ताकि Rekhakhand एक्स वाई की लंबाई Rekhakhand ए बी और सी डी की लंबाइयों के अंतर के बराबर हो। चौदह दशमलव तीन दशमलव दो, एक दिए हुए Rekhakhand के बराबर Rekhakhand की रचना करना। मान लीजिए आप एक ऐसे Rekhakhand की रचना करना चाहते हैं जिसकी लंबाई एक दिए हुए Rekhakhand ए बी की लंबाई के बराबर हो। एक तुरंत और स्वाभाविक विधि यह होगी कि आप रूलर का प्रयोग करें जिस पर सेंटीमीटर और मिलीमीटर के चिन्ह अंकित हों। उससे Rekhakhand ए बी को माप लिया जाए और फिर उसी लंबाई का प्रयोग करके एक Rekhakhand सी डी खींच लिया जाए। एक दूसरी विधि यह होगी कि एक पारदर्शक कागज का प्रयोग करके Rekhakhand ए बी को कागज के अन्य भाग पर अक्स यानी ट्रेस कर लिया जाए, परंतु इन विधियों से सदैव सही परिणाम प्राप्त नहीं हो सकते हैं। पृष्ठ तीन सौ। एक और अच्छी विधि होगी कि रचना के लिए रूलर और परकार का प्रयोग किया जाए। यह रचना Rekhakhand ए बी के लिए निम्न प्रकार की जाती है। चरण एक, Rekhakhand ए बी दिया है जिसकी लंबाई ज्ञात नहीं है। चरण दो, परकार के नुकीले सिरे को ए पर रखिए और पेंसिल को बी पर रखिए। परकार का फैलाव Rekhakhand ए बी की लंबाई बताता है।
चरण तीन, कोई रेखा एल खींचिए। एल पर कोई बिंदु सी लीजिए। प्रकार के फैलाव में बिना कुछ परिवर्तन किए उसके नुकीले सिरे को सी पर रखिए। चरण चार, एक Chap लगाइए जो एल को डी पर, मान लीजिए, काटे। अब Rekhakhand CD ही Rekhakhand AB की लंबाई के बराबर का Rekhakhand है। ये चरण साथ दी हुई आकृतियों में दर्शाए गए हैं। प्रश्नावली चौदह दशमलव तीन। एक, कोई Rekhakhand PQ खींचिए। बिना मापे हुए Rekhakhand PQ के बराबर एक Rekhakhand की रचना कीजिए। दो, एक Rekhakhand AB दिया हुआ है जिसकी लंबाई ज्ञात नहीं है। एक Rekhakhand PQ की रचना कीजिए जिसकी लंबाई Rekhakhand AB की लंबाई की दोगुनी हो। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।